मुख्यमंत्री धामी का ऋषिकेश दौरा आज। रेल विकास निगम लिमिटेड कार्यालय पहुंचेंगे CM. Rishikesh Karnaprayag rail line परियोजना का करेंगे निरीक्षण। सीएम धामी ने हिंदी दिवस की दी शुभकामनाएं, कहा किसी भी देश की मातृभाषा ही अपनी संस्कृति व परंपराओं को जोड़ने में मददगार। आज वैश्विक स्तर पर भी बढ़ी हिंदी स्वीकार्यता। उत्तराखंड में 7 दिन के लिए और बढ़ा कोविड कर्फ्यू, 21 सितंबर तक बंदिशें रहेंगी बरकरार। राज्य सरकार ने जारी की नई एसओपी। उत्तराखंड में 15 से 22 सितंबर तक बथेड़ी में बंद रहेगा गंगोत्री हाईवे। मनेरा बाईपास के डाइवर्ट किया जाएगा ट्रैफिक, वहीं से होगी वाहनों की आवाजाही। मसूरी में बारिश के बाद अचानक उफान पर आया कैंपटी फॉल, विकराल रूप देख दहशत में आए पर्यटक, पहाड़ी इलाकों में भी दिख रहा है असर। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन की शुरुआत, उत्तराखंड के 39 अस्पतालों में शुरू हुई निःशुल्क जांच की सुविधा। जिला उप जिला अस्पताल, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पर मिलेगी सुविधा।
आप देख रहे हैं के Knews, खबरों का सारथी।
नमस्कार, खबर उत्तराखंड में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रियंका। सबसे पहले देहरादून से बड़ी खबर आ रही है। मुख्यमंत्री धामी का ऋषिकेश दौरा आज सुबह 10:15 पर रेल विकास निगम कार्यालय पहुंचेंगे सीएम। देहरादून से खबर, मुख्यमंत्री धामी का ऋषिकेश दौरा आज सुबह 10:15 बजे रेल विकास निगम लिमिटेड कार्यालय पहुंचेंगे मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी। ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेल लाइन परियोजना का करेंगे निरीक्षण। सुबह 11:30 बजे सीएम के टिहरी के गुल्लर डोंगी पहुंचने का कार्यक्रम। 1:30 बजे से लेकर 2 बजे के बीच सीएम ऋषिकेश के लॉर्ड शिवा रिजॉर्ट में रहेंगे मौजूद। 2 बजे सीएम देहरादून के लिए होंगे रवाना। 3:15 बजे सीएम आवास पहुंचकर शासकीय कार्यों को निपटाएंगे। वहीं शाम 4:30 बजे की बात की जाए तो न्यू कैंट रोड स्थित मुख्यमंत्री कैंप कार्यालय पहुंचेंगे। शाम 5:30 बजे सीएम आवास पहुंचकर शासकीय कार्य पूरा करेंगे। शाम 4:30 बजे न्यू कैंट रोड स्थित मुख्यमंत्री कैंप कार्यालय पहुंचेंगे। 4:30 बजे न्यू कैंट रोड स्थित मुख्यमंत्री कैंप कार्यालय पहुंचेंगे। मुख्यमंत्री धामी का ऋषिकेश दौरा आज। सुबह 10:15 बजे रेल विकास निगम कार्यालय पहुंचेंगे मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी। ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेल लाइन का करेंगे निरीक्षण। 1:30 बजे से लेकर 2 बजे के बीच सीएम लॉर्ड शिवा रिसोर्ट में रहेंगे मौजूद। 2 बजे सीएम देहरादून के लिए होंगे रवाना। 3:15 बजे सीएम आवास पहुंचकर शासकीय कार्यों को निपटाएंगे।
तो मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के ऋषिकेश दौरे के साथ ही साथ आज का कार्यक्रम भी पूरा पूरा तय है। उस पूरे कार्यक्रम के अनुसार ही आज सारा दिन काम करेंगे मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी। शासकीय कार्यों को निपटाने के साथ ही साथ रेल लाइन परियोजना का निरीक्षण भी करेंगे। मुख्यमंत्री कैंप कार्यालय भी पहुंचेंगे। ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेल लाइन परियोजना का निरीक्षण करने पहुंचेंगे मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी। सुबह 10:15 बजे रेल विकास निगम कार्यालय पहुंचेंगे मुख्यमंत्री। ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेल लाइन परियोजना का निरीक्षण करेंगे मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी का आज ऋषिकेश दौरा। तमाम कार्यक्रम पहले से ही तय। रेल लाइन परियोजना का मुख्य तौर पर निरीक्षण करने के साथ ही साथ रेल कार्यालय निगम भी पहुंचेंगे मुख्यमंत्री। और इसी खबर पर हमारे साथ संवाददाता अशोक कुमार देहरादून से बने हुए हैं। जी अशोक, जानकारी आपसे चाहेंगे, आज मुख्यमंत्री का ऋषिकेश दौरा है। बताया जा रहा है कि इस दौरे में कई अन्य बातों के साथ ही साथ ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेल लाइन परियोजना का निरीक्षण करेंगे मुख्यमंत्री। क्या कुछ खास रहेगा और इसके अलावा क्या कुछ कार्यक्रम तय किए गए हैं?
देखिए, बिल्कुल प्रियंका, यहाँ पर आपको बता दूं कि अब से कुछ ही देर में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ऋषिकेश के लिए रवाना हो जाएंगे और जहाँ पर वह रेलवे विकास निगम लिमिटेड कार्यालय पहुंचेंगे। और इस दौरान जो है ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेल परियोजना, जो कि एक महत्वपूर्ण बहुत बड़ा ही प्रोजेक्ट यहाँ पर है, और इसका आज वह निरीक्षण करने वाले हैं। साथ ही आपको यहाँ पर प्रियंका जानकारी देना चाहूंगा, ये तकरीबन 117 किलोमीटर की एक लंबी सुरंग यहाँ पर बनाई जाएगी, जिसका जो कार्य है, जो लक्ष्य रखा गया है राज्य सरकार द्वारा 2024 तक का यह लक्ष्य रखा गया है कि, और साथ ही साथ इसके लिए अधिकारी को निर्देश भी दिए गए हैं, क्योंकि रेल प्रयाग ऋषिकेश रेल जो योजना है, ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेल परियोजना, इसको जल्द से जल्द पूरा करने के निर्देश दिए गए हैं। क्योंकि हाल ही में जो रेल विकास निगम के जो अधिकारी हैं उन्होंने मुख्यमंत्री से मुलाकात की थी और उन्होंने उसके लिए आमंत्रित भी किया था, जिसके बाद आज मुख्यमंत्री धामी ऋषिकेश पहुंच रहे हैं और इस दौरान तमाम जो चीजें हैं उनका वहां पर आज वह जायजा लेंगे। और इस दौरान आपको यहाँ पर यह भी बताना चाहूंगा कि तकरीबन 10 किलोमीटर का जो सुरंग है उसका कार्य पूरा हो चुका है और ये जो इसका जो पूरा पूरा जो बजट रखा गया है वो तकरीबन 16 करोड़ से अधिक का इसका एक बजट जो तय हो चुका है। और लगातार इसके लिए मुख्यमंत्री खुद रेल मंत्री पुष्कर सिंह धामी, जो मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी है वो रेल मंत्री से मुलाकात कर कर इसके लिए अनुरोध भी किया गया कि कार्य में तेजी लाने के लिए जल्द से जल्द इस पे वह भी निरीक्षण करें इसका। तो यही कारण है कि आज खुद मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी भी ऋषिकेश पहुंच रहे हैं और इसका आज तमाम जो योजना है इनका आज जायजा लेंगे। इसके बाद ठीक वह तकरीबन 3:15 बजे के आसपास मुख्यमंत्री आवास पहुंचेंगे। वहां पर वह शासकीय कार्य को आज रोजाना की तरह जैसे वो अपने मुख्यमंत्री आवास में रहकर शासकीय कार्य पूरा करते हैं, उन तमाम शासकीय कार्य को आज वह पूरा करने वाले हैं। इसी के साथ साथ आज एक जो महत्वपूर्ण यहाँ पर बैठक एक रखी गई है, जिसमें कि उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के बीच जो दायित्व और क्रमिक के संबंध में एक ये बैठक है और इसको लेकर आज ये एक खुद मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी इसमें प्रतिभाग करेंगे और इसका जायजा लेंगे। जी
जी बिल्कुल, तो जिस तरह से आपने जानकारी दी है कि रेल से जुड़ी विभिन्न परियोजनाओं का निरीक्षण करने के लिए पहुंचे हैं, खासतौर से सुरंग की जो यहाँ पर बात की जा रही है, तमाम योजनाओं के बाद क्या कुछ लाभ उत्तराखंड वासियों को मिलेगा इन योजनाओं के पूरा होने के बाद?
देखिए, बिल्कुल मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा कि कुल इसके अंतर्गत मैं जानकारी आपको प्रियंका देना चाहता हूँ कि टोटल मिलाकर ऋषिकेश से लेकर कर्णप्रयाग तक कुल 17 सुरंग बनाई जाएंगी, जिसमें से अब तक और ये साथ ही साथ पूरा का पूरा जो है ये तकरीबन ऐसा जो हम जानकारी है कि 215 तक 15 किलोमीटर की एक ये रेल जो यहाँ पर है लाइनें बिछाई जाएंगी और इसमें 10 किलोमीटर का कार्य अब तक पूरा भी हो चुका है। और जो 10 किलोमीटर का कार्य अब तक यहाँ पर पूरा हो चुका है उस पर किस तरह का यहाँ पर मटेरियल यूज हुआ है और क्या कुछ अधिकारियों द्वारा जो योजना में जो बातें बताई गई है कि जो अधिकारियों द्वारा जो दिशा निर्देश दिए गए हैं उस पर किस तरह से काम किया जा रहा है, इसी का निरीक्षण करने आज मुख्यमंत्री धामी पहुंचेंगे। और आने वाले समय में 2024 तक का ये लक्ष्य रखा गया है, आने वाले समय में जनता को इसका बहुत लाभ मिलने वाला है। जी
जी बिल्कुल, तो यहाँ पर तमाम परियोजनाओं को लेकर बात हो रही है। एक्टिव मोड में लगातार पुष्कर सिंह धामी काम करते हुए नजर आ रहे हैं। तमाम परियोजनाओं का लोकार्पण, शिलान्यास के साथ ही साथ कई अन्य विभागों की समीक्षा भी की जा रही है। क्या लग रहा है आपको कि आगामी 2022 के चुनाव में जिस तरह से सीएम पुष्कर सिंह धामी जनता के हित में काम करते हुए नजर आ रहे हैं, क्या भाजपा को इसका लाभ मिलता हुआ नजर आएगा?
देखिए, बिल्कुल जिस तरह से अब तक मैं आपको यहाँ पे प्रियंका बताना चाहूंगा कि जब से पुष्कर सिंह धामी ने मुख्यमंत्री पद का कमान संभाला है तब से लेकर अब तक उन्होंने तकरीबन 455 घोषणाएं कर दी हैं और इन घोषणाओं के साथ साथ वह इन जो तमाम घोषणाएं लगातार इनकी समीक्षा भी कर रहे हैं, तमाम विभागीय अधिकारियों के साथ इसकी जानकारी भी ले रहे हैं। और ऐसे में कि किसी विभाग के में अगर किसी भी तरह की कोई समस्या, कोई परेशानी हो भी रही है तो उसका निस्तारण भी कर रहे हैं। क्योंकि खुद जब उन्होंने मुख्यमंत्री पद की कमान संभाली तो उनकी ये बात, उन्होंने एक बयान दिया था कि जो भी योजना है, ये जो भी योजना है जिसका जो भी अब तक के जो भी उनके द्वारा योजनाओं का लाभ दिया गया जा रहा है जनता को, जो भी विकास गति है उसमें तेजी आए और जो भी योजना है उनको धरातल पर उतारा जाए। क्योंकि उनका साफ तौर पर यह बात कहना है कि सरकार द्वारा योजनाएं तो दे दी जाती है लेकिन उनको धरातल पर नहीं उतारा जाता है। ऐसे में लगातार इसकी वह समीक्षा भी कर रहे हैं, जिसका सीधा सीधा कहीं ना कहीं जनता को भी तो लाभ मिल ही रहा है, लेकिन आने वाले समय में 2022 में बीजेपी को इसका बहुत बड़ा लाभ मिल सकता है। जी।
जी अशोक, तो इन तमाम योजनाओं के साथ ही साथ कहीं ना कहीं जनता के हित में कार्य करने की कोशिश की जा रही है लगातार। अशोक, इस तमाम जानकारी के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया। लगातार उत्तराखंड में एक्टिव मोड में सीएम पुष्कर सिंह धामी आज ऋषिकेश की यात्रा पर हैं, ऋषिकेश के दौरे पर हैं।
जहां पर रेल विकास निगम कार्यालय पहुंचकर ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेल परियोजना का निरीक्षण करने के साथ ही साथ जिस तरह से हमारे संवाददाता अशोक ने बताया है कि सुरंग का निर्माण कार्य वहां पर चल रहा है, तमाम सुरंग बनाई जाएंगी जिनका निरीक्षण करने के लिए भी पहुंचेंगे मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी। और इसके बाद बात करेंगे अगली खबर की। अगली खबर देहरादून से है। चारधाम यात्रा शुरू करने पर सियासत तेज। चारधाम यात्रा शुरू करने पर सियासत तेज। उत्तराखंड कांग्रेस आज विधानसभा के सामने देगी धरना। उत्तराखंड कांग्रेस आज विधानसभा के सामने देगी धरना। चारधाम यात्रा को जल्द शुरू करने की है मांग। चारधाम यात्रा को जल्द शुरू करने की है मांग। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष गणेश गोदियाल के नेतृत्व में होगा प्रदर्शन। चारधाम यात्रा को जल्द शुरू करने की है मांग। पूर्व सीएम हरीश रावत, प्रीतम सिंह भी प्रदर्शन में होंगे शामिल। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष गणेश गोदियाल के नेतृत्व में होगा प्रदर्शन। पूर्व सीएम हरीश रावत, प्रीतम सिंह भी प्रदर्शन में होंगे शामिल। पूर्व सीएम हरीश रावत, प्रीतम सिंह भी प्रदर्शन में शामिल। आज सुबह 10:30 बजे शुरू होगा धरना। चारधाम यात्रा शुरू करने की मांग को लेकर कांग्रेस की ओर से धरना। उत्तराखंड कांग्रेस आज विधानसभा के सामने देगी धरना। चारधाम यात्रा को जल्द शुरू करने की है मांग। और इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता अंकित काला बने हुए हैं। अंकित, जानकारी यहाँ पर आपसे चाहेंगे, चारधाम यात्रा को शुरू करने की मांग कांग्रेस के द्वारा की जा रही है और उसको लेकर आज विधानसभा के सामने धरना दिया जा रहा है। किस तरह का धरना लगेगा, कितने लोग इस धरने में शामिल होंगे?
देखिए, बड़ी संख्या में कांग्रेस के जो कार्यकर्ता हैं, पदाधिकारी हैं, वो इस प्रदर्शन में शामिल होंगे प्रियंका। और इसमें अभी हाल ही में राज्य सरकार की ओर से जो सुप्रीम कोर्ट में एसएलपी जो दायर की गई थी उसे वापस सरकार ने लिया है। तो इस सब चीजों को लेकर के कांग्रेस पार्टी ने आज विशाल जो धरना प्रदर्शन का आयोजन किया गया है। सुबह 10:30 बजे कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष गणेश गोदियाल के नेतृत्व में ये धरना प्रदर्शन शुरू होगा। कांग्रेस इस प्रदर्शन के माध्यम से सरकार पर कहीं ना कहीं दबाव बनाना चाहती है और इसके साथ ही साथ जो चारधाम यात्रा है, जो कि उत्तराखंड की लाइफलाइन कही जाती है, उसको शुरू करने के लिए कांग्रेस पार्टी मांग कर रही है। तो कहीं ना कहीं प्रियंका, कुल मिलाकर के कह सकते हैं कि चारधाम यात्रा शुरू कराने को लेकर के जो उत्तराखंड में राजनीति है वो काफी गर्माई हुई है और आज कांग्रेस इसी को लेकर के प्रदर्शन करने जा रही है।
जी बिल्कुल, तो कांग्रेस आज प्रदर्शन करने जा रही है। कहीं ना कहीं कोरोना को देखते हुए अभी भी पाबंदियां उत्तराखंड राज्य में खत्म नहीं हुई हैं। ऐसे में यात्रा को लेकर जब मांग की जा रही है तो सरकार का इस पर क्या कहना होगा? क्या लगता है आपको कि किस तरह का जवाब आएगा या इस पर कुछ प्रतिक्रिया आई है क्या सरकार के किसी नेता के द्वारा, किसी पदाधिकारी के द्वारा?
बिल्कुल प्रियंका, बीजेपी के खुद प्रदेश अध्यक्ष मदन कौशिक ने कांग्रेस पर कटाक्ष किया है। उनका कहना है कि सिर्फ एक चुनावी स्टंट है, मीडिया में सुर्खियां बटोरने का एक सिर्फ एक प्रयास है। कांग्रेस को ये जानकारी है कि चारधाम यात्रा को लेकर के जो मामला है वो कोर्ट में विचाराधीन है। तो कांग्रेस ने जो जिस तरीके से कांग्रेस आरोप लगा रही है उसको बीजेपी ने पूरी तरीके से दरकिनार किया है और साथ ही उसको एक चुनावी स्टंट के रूप में करार किया है। लेकिन कांग्रेस का कहना यह है प्रियंका कि जब सभी चीजें धीरे धीरे करके खोल दी जा रही है तो फिर चारधाम यात्रा को सरकार ने बंद क्यों रखा है। हालांकि इस मामले पे जो सुनवाई है वो अभी हाईकोर्ट में, नैनीताल हाईकोर्ट में 16 तारीख को होनी है, तो उस पर भी सबकी निगाहें बनी रहेगी।
जी बिल्कुल अंकित, इस तमाम जानकारी के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया।
प्रियंका।
तो उत्तराखंड कांग्रेस आज विधानसभा के सामने धरना प्रदर्शन करने वाली है। धरना प्रदर्शन में पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत के साथ ही साथ गणेश गोदियाल और तमाम कांग्रेस के बड़े नेता शामिल होंगे। चारधाम यात्रा को शुरू करने को लेकर ये मांग की जा रही है, जिस पर बीजेपी का साफ पलटवार आया है कि मामला कोर्ट में लंबित होने के बावजूद भी कांग्रेस कहीं ना कहीं राजनीति से प्रेरित होकर इस तरह की बातें जनता के सामने करने का प्रयास कर रही है। और इसके बाद बात करेंगे अगली खबर की। अगली खबर देहरादून से। उत्तराखंड में फिर बढ़ा कोविड कर्फ्यू। 14 सितंबर से लेकर 1 सितंबर तक कर्फ्यू बढ़ाया गया है। 14 सितंबर से 21 सितंबर तक बढ़ा कोविड कर्फ्यू। राज्य सरकार ने कुछ छूट के साथ बढ़ाया कर्फ्यू। राज्य सरकार ने कुछ छूट के साथ बढ़ाया कर्फ्यू। शादी समारोह में 50% लोग हो सकेंगे शामिल। शादी समारोह में 50% लोग हो सकेंगे शामिल। डीएम अपने ग्रामीण क्षेत्रों में दे सकेंगे छूट। कोविड की स्थिति के अनुसार ही लिया जा सकेगा फैसला। शव यात्रा में 50 लोग ही हो सकते हैं शामिल। शव यात्रा में 50 लोग शामिल हो सकते हैं। वहीं डीएम अपनी जानकारी के अनुसार ग्रामीण क्षेत्रों में छूट दे सकते हैं। राज्य सरकार ने कुछ छूट के साथ बढ़ाया है कोविड कर्फ्यू। 14 से 21 सितंबर तक बढ़ा कोविड कर्फ्यू। राज्य सरकार ने कुछ छूट के साथ बढ़ाया कर्फ्यू। डीएम अपने ग्रामीण क्षेत्रों में दे सकेंगे छूट। कोविड की स्थिति के अनुसार दे सकेंगे छूट। शव यात्रा में 50 लोग हो सकते हैं शामिल। देहरादून से खबर, उत्तराखंड में फिर बढ़ा कोविड कर्फ्यू। 14 से 21 सितंबर तक बढ़ाया गया कोविड कर्फ्यू। नई एसओपी की गई जारी। राज्य सरकार ने कुछ छूट के साथ बढ़ाया है कर्फ्यू।
राज्य सरकार ने कुछ छूट के साथ बढ़ाया कर्फ्यू। डीएम अपने ग्रामीण क्षेत्र में दे सकेंगे छूट। कोविड की स्थिति के अनुसार दे सकेंगे छूट। शव यात्रा में 50 लोग हो सकते हैं शामिल। शव यात्रा में 50 लोग हो सकते हैं शामिल। उत्तराखंड में फिर बढ़ा कोविड कर्फ्यू। नए नियमों के अनुसार 14 सितंबर से 21 सितंबर तक कोविड कर्फ्यू को बढ़ाया गया। राज्य सरकार ने कुछ छूट के साथ बढ़ाया कर्फ्यू। और इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता अंकित काला एक बार फिर से जुड़े हुए हैं। अंकित, जानकारी यहाँ पर आप चाहेंगे, कोविड कर्फ्यू को बढ़ाया गया है 14 सितंबर से लेकर 21 सितंबर तक, अब भी पाबंदियों के साथ कोविड कर्फ्यू आगे बढ़ा है। क्या कुछ पाबंदियां हैं और कितनी छूट मिली है?
देखिए प्रियंका, अभी कोरोना की तीसरी लहर को लेकर के जल्द आने की आशंका है। इस वजह से सरकार लगातार कोविड कर्फ्यू को बढ़ा रही है और अब भी राज्य सरकार ने एक सप्ताह का कोविड कर्फ्यू को बढ़ाया है। कुछ छूट जरूर सरकार ने दी है। मसलन अगर आप विवाह समारोह की बात करें तो उसमें 50% लोगों को शामिल होने की सरकार ने छूट दी है। तमाम जो मेहमान आएंगे उन सभी के लिए कोरोना रिपोर्ट लाना अनिवार्य होगा। इसके अलावा अगर वैक्सीन लगाई गई है तो वैक्सीन का प्रमाण देने के बाद भी आप शादी समारोह में शामिल हो सकते हैं। इसके साथ ही साथ उत्तराखंड में अब जो जिलाधिकारी हैं वो अपने समस्त जो क्षेत्र हैं, जहाँ पर विशेषकर जो ग्रामीण क्षेत्र हैं, वहाँ पर कोविड की परिस्थितियों को देखते हुए छूट देने का निर्णय जिलाधिकारी को दिया है शासन की ओर से। इसके साथ ही साथ प्रियंका, जो तमाम जो स्कूल कॉलेजेस हैं या कोचिंग संस्थान हैं, वहाँ पर जो कोविड की जो गाइडलाइन है उसको सख्ताई से पालन करने के निर्देश भी इस SOP में दिए हैं। तो कुल मिलाकर के 21 तारीख तक कोविड कर्फ्यू को बढ़ाया गया है और साथ ही साथ कोविड-19 की जो गाइडलाइन है उसका अनुपालन हो सके इसको लेकर के भी जो गाइडलाइन जो SOP है उसमें निर्देशित किया गया है।
जी बिल्कुल अंकित, इस तमाम जानकारी को देने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया। तो राज्य सरकार ने कुछ छूट के साथ कोविड कर्फ्यू को बढ़ाया है, 14 से 21 सितंबर तक बढ़ाया गया है कोविड कर्फ्यू। और इसके बाद अगली खबर उत्तरकाशी से आ रही है। उत्तरकाशी से खबर, ऑल वेदर निर्माण कंपनी गुणवत्ता पर उठे सवाल। धरासू यमुनोत्री ऑल वेदर निर्माण कंपनी पर उठाए गए सवाल। ऑल वेदर निर्माण कंपनी द्वारा बनाए गए डंपिंग जोन ऑल वेदर निर्माण कंपनी पर उठाए गए हैं सवाल। ऑल वेदर कंपनी के द्वारा बनाए गए डंपिंग जोन पर भी सवाल उठे। यमुना नदी में मलबा जाने से काश्तकारों की भूमि खराब होने के चलते आज कल की बरसात ने डंपिंग जोन में आ गई बड़ी दरारें। ऑल वेदर कंपनी के द्वारा बनाए गए डंपिंग जोन में आई है बड़ी दरारें। ऑल वेदर कंपनी के निर्माण कार्य को लेकर उठाए गए हैं कई सवाल। लोगों के द्वारा जनप्रतिनिधियों ने लगाया है घटिया गुणवत्ता का सामान इस्तेमाल करने का आरोप। डंपिंग जोन के मलबे में कभी भी हो सकता है कोई भी बड़ा हादसा। लोगों के लिए जोखिम भरा है यमुनोत्री ऑल वेदर मार्ग। लोगों के लिए जोखिम भरा है यमुनोत्री ऑल वेदर मार्ग। उत्तरकाशी से खबर, ऑल वेदर निर्माण कंपनी गुणवत्ता पर उठाए गए सवाल। और इसके बाद बात करेंगे अगली खबर की। लक्सर से अगली खबर है, 2 दिन से लगातार हो रही भारी बारिश के कारण किसानों की गन्ने की फसल को हो सकता है नुकसान। तेज हवा और मूसलाधार बारिश से स्थानीय इलाकों में किसान परेशान। किसानों की गन्ने की फसल को हो सकता है भारी नुकसान। भारी बारिश से शहर व देहात की सड़कें हुई पूरी तरह से जलमग्न। किसानों की गन्ने की फसल को हो सकता है भारी नुकसान। लक्सर एसडीएम ने दिए दिशा निर्देश। भारी बारिश से शहर व देहात की सड़कें हुई जलमग्न। सभी बाढ़ राहत चौकियों को किया गया अलर्ट रहने का निर्देश। बुलेटिन में फिलहाल वक्त एक छोटे से ब्रेक का, जल्द हाजिर होते हैं।
आप देख रहे हैं के Knews, खबरों का सारथी।
गांव-गांव, शहर-शहर, पूरे प्रदेश में स्वच्छता अभियान चलाया जा रहा है। आप भी भागीदार बने और संचारी रोगों पर करें वार। हर हफ्ते कूलर का पानी बदलें, करें डेंगू पर वार। पूरी बांह के कपड़े पहने, होगी डेंगू से सुरक्षा। गमले में पानी इकट्ठा न होने दें, नहीं पनपेंगे मच्छर। सोते समय मच्छरदानी लगाएं, होगी मच्छरों से सुरक्षा। पानी की टंकी को ढककर रखें और नियमित सफाई करें। हाथों को स्वच्छ रखें। पानी को ढककर रखें और उबाल कर पिएं। मिलकर हम सब करें मच्छरों पर वार। डेंगू, चिकनगुनिया और मलेरिया से सुरक्षित रहे घर परिवार। लक्षण दिखने पर नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र पर तुरंत चिकित्सकीय परामर्श लें।
स्वस्थ रहने के लिए जरूरी है स्वच्छता, तो आइए हम सब मिलकर स्वच्छता को अपनाएं और डेंगू जैसी खतरनाक बीमारियों को जड़ से मिटाएं।
आइए हम सब मिलकर के हर प्रकार के संचारी रोग पर प्रभावी नियंत्रण करने के लिए संचारी रोग के लिए चलाए जा रहे इस अभियान में सहभागी बने और अपने वर्तमान और भविष्य को सुरक्षित रखें। इस पूरे अभियान के प्रति मेरी शुभकामनाएं।
2 गज की दूरी, मास्क है जरूरी।
जुबां के लिए उड़ चला गैरों की ज़मीं पर, खुशबू अपनेपन की ढूंढता औरों की ज़मीं पर, मेरी माटी की ये ज़ुबान।
दूर कितना भी जाओ, इस जुबां से दूर ना जा पाओगे। विमल, बोलो जुबां केसरी।
आप देख रहे हैं के Knews, खबरों का सारथी।
ब्रेक के बाद बात करेंगे अगली खबर की। खबर हल्द्वानी से है, जहां 13 सितंबर को स्वर्गीय डॉक्टर इंदिरा हृदयेश के 3 माह पूरे हो गए। इसलिए सुमित हृदयेश द्वारा प्रत्येक 13 तारीख को गरीब और असहाय लोगों को भोजन व्यवस्था की जाती है। वहीं सुमित हृदयेश ने प्रेस वार्ता में बताया कि 19 सितंबर को हल्द्वानी क्षेत्र के 40 वार्डों में इंदिरा विकास संकल्प यात्रा निकाली जाएगी, जो कि स्वर्गीय डॉक्टर इंदिरा हृदयेश देश के अधूरे कार्यों को पूरा करेगी। ये यात्रा प्रत्येक वार्ड में जाकर वहां की जन समस्याओं को सुनेगी और वार्डों की समस्याओं को जल्द ही पूरा करेगी।
विकास संकल्प यात्रा निकालने वाले हैं, जो शहर के 40 के 40 वार्डों में हम लोग भ्रमण करेंगे। जो जन भावनाओं से जो आशीर्वाद जो इंदिरा जी को मिला था, वो आशीर्वाद प्राप्ति की भी कोशिश होगी। साथ साथ जो बड़ी छोटी समस्या है उनके निवारण के लिए भी संकल्प लेके अपनी सरकार के समय में कैसे उनको सही दिशा में हम विकास को ले जाएं, इस पे हम गहन विचार और चर्चा करें।
सुमित जी, एक चर्चा चल रही है बीजेपी में जाने को, कई दिग्गज नेताओं के नाम भी चल रहे हैं, पूर्व मंत्री, तो क्या ये अफवाह है, क्या बात है प्रक्रिया?
नहीं, देखिए, अफवाहों का बाजार गर्म है क्योंकि चुनाव करीब है, तो इसलिए अफवाहों पे ना जाया जाए। और जो लोग ये भ्रम फैला रहे हैं, मैं उनको चेतावनी दे रहा हूँ कि आप ये भ्रम फैलाना समाप्त करें, क्योंकि अच्छा नहीं है, शोभा नहीं देता जिस पदों पे आप बैठे हैं आप ऐसे भ्रम फैलाएं। और मैं कांग्रेस परिवार का एक सदस्य हूँ और कांग्रेस के लिए मेरी प्रतिबद्धता पूर्ण तरीके।
खबर लक्सर से है। आगामी 22 सितंबर को लक्सर में किसान महापंचायत में भारी भीड़ जुटने के लिए किसान नेताओं ने कमर कस ली है। किसान नेताओं के द्वारा क्षेत्र के गांव-गांव में जनसंपर्क अभियान चलाया जा रहा है। इसके साथ ही साथ महापंचायत के आयोजन के बाबत किसानों ने आज किसान यूनियन के वरिष्ठ नेता चौधरी कीरत सिंह की अगुवाई में तहसील मुख्यालय पहुंचकर एसडीएम वैभव गुप्ता से मुलाकात की और महापंचायत का सूचना पत्र भी सौंपा। वहीं चौधरी कीरत सिंह ने दावा किया है कि महापंचायत में किसानों की भारी भीड़ जुटेगी, आंदोलन की आगे की रणनीति तैयार की जाएगी।
नोटिस वही है 22 तारीख को जो राकेश टिकैत जी आ रहे हैं हमारे राष्ट्रीय प्रवक्ता, उसी के परिप्रेक्ष्य में हमने एक पहले 15 तारीख में जो नोटिस दिया था वो तो अपना प्रोग्राम था, लेकिन उसके बाद में साथियों ने कहा, उसके बाद में राकेश टिकैत जी का प्रोग्राम लाए हम, और राकेश टिकैत जी का 22 तारीख का प्रोग्राम है। 22 तारीख का हमने नोटिस एसडीएम साहब को रिसीव करा दिया और हम हर गांव में घूम रहे हैं। कल भी हमने बहुत गांवों में संपर्क किया।
उत्तराखंड के पर्वतीय इलाकों के साथ ही साथ मैदानी क्षेत्रों को भी इन दिनों बरसात का कहर लगातार झेलना पड़ रहा है। मगर आज मौसम विभाग ने पहले से जारी किए गए पूर्वानुमान की हकीकत धरातल पर सच होती हुई नजर आ रही है। शाम की शुरुआत होते होते हरिद्वार देहात यानी गंगा तटीय इलाकों में जबरदस्त बरसात ने अपना आगाज कर दिया। आपको बताते चले कि देवभूमि उत्तराखंड में पहले ही पर्वतीय इलाके में भारी भरकम मूसलाधार बारिश के साथ ही साथ भूस्खलन और बादल फटने की घटनाओं से लोग बुरी तरह से पीड़ित नजर आ रहे हैं। तो वहीं इन दिनों उत्तराखंड का कोई इलाका ऐसा नहीं बचा है जो बरसात से पीड़ित ना हो। सोमवार की शाम शुरू हुई मूसलाधार बारिश के बाद हरिद्वार जिले के लक्सर जैसे देहात क्षेत्रों में जलभराव के साथ ही साथ बारिश का तांडव देखने को मिला है। बारिश के इस विकराल रूप के मद्देनजर बाढ़ की परिस्थितियां उत्पन्न होने की संभावनाएं भी बन चुकी हैं।
इसमें हमारे जो भी फील्ड कार्मिक है उनको अपने क्षेत्रों में रहने के निर्देश दे दिए गए हैं। जो हमारे सभी लेखपाल हैं, हमारे पुलिस को भी निर्देशित कर दिया गया किसी प्रकार की भी इस तरह की सूचना मिलने पर तत्काल जो भी आसपास के क्षेत्रों में जो भी लोग हैं उनको तत्काल चेतावनी जारी करके उनको वहाँ से जो भी सुरक्षित स्थान पर पहुँचाने की व्यवस्था करें। इसके अलावा जल पुलिस भी की भी नियुक्ति यहाँ पर कर दी गई।
लालकुआ बिंदु खाता राजीव नगर प्रथम दुग्ध प्रबंध समिति बोरिंग पट्टा में चुनाव संपन्न हो गए। सभी वोटरों ने अपने वोट के आधार पर फैसला सुनाया है। 9 प्रत्याशियों को विजय हासिल हुई। आपको बता दें कि सदस्य पद हेतु 16 प्रत्याशी मैदान में उतरे थे। दुग्ध प्रबंध समिति के 98 वोटर आज 15 प्रत्याशियों के भाग्य का फैसला करने के लिए आगे बढ़े, जिनमें एक सदस्य को सर्वसम्मति से स्वर्गीय पनीराम आर्य की पत्नी को सदस्य चुना गया। प्रत्याशियों के भाग्य का फैसला शाम को हो गया, जिसमें 8 प्रत्याशियों को जीत मिली। बाकियों को हार का मुंह देखना पड़ा है। अब यही सदस्य आगे नैनीताल दुग्ध उत्पादक सहकारी संघ के अध्यक्ष पद का फैसला तय करेंगे।
जनता शुरू से कह रही थी कि डेयरी में इस बार बदलाव लाया जाए, तो नए लोग चुनाव में आए और इसमें जो है कि अभी 5 मेंबर हम लोगों के जीते हैं और हम चाहेंगे कि इस डेयरी में जो है कि एक अच्छा बदलाव आए और यहाँ का जो तमाम अनुशासन है और यहाँ का जो डेयरी का संचालन है उसको ठीक किया जाए।
पूरा प्रयास करेंगे कि हम
कोशिश तो हम पूरा करेंगे।
ठीक है।
सर, हम पूरा प्रयास करेंगे। जब मतदाताओं ने हमको वोट देके हमें इस काबिल समझा, उनके विश्वास पे हम खरा उतरे।
हम्म। कैसा लगा आज वोटिंग का समय था, फिर रिजल्ट आ गया, कितनी खुशी है?
सर, बहुत।
और इसी खबर के साथ खबर उत्तराखंड में फिलहाल इतना ही। बाकी खबरों के लिए लगातार देखते रहिए Knewsindia. नमस्कार।
आप देख रहे हैं के Knews, खबरों का सारथी।
उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री।